नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 26 ऑफ नवंबर 2023 के बारे में। 26 नवंबर 2023 का ये दिन आप सभी के लिए क्या लेकर के आ रहा है, आज के इस दिन में कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आप सभी के लिए बहुत ज्यादा अच्छी रहेंगी, क्या रहेगा आज का एंजल नंबर और आज का अफर्मेशन, कैसे आपको इस दिन को बहुत ज्यादा बेहतरीन बनाना है, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले तो बात कर लेते हैं यहाँ पर आज का दिन क्या कुछ विशेष लेकर के आ रहा है। देखिए, रविवार का दिन है, संडे का दिन, मतलब कि अपने आप को पूरी तरह से रिलैक्स करने का दिन। इसीलिए आज के दिन में आपके पास कई सारे मौके हैं जहां पर आप अपने आप को पूरी तरह से रिलैक्स कर सकते हैं और पॉजिटिव डायरेक्शन में आप अपने आप को आगे बढ़ा सकते हैं। साथ ही साथ ये कहूंगा कि आज के इस दिन में आपके पास पूरा पूरा मौका है जहां पर हर एक वो चीज जो बहुत लंबे समय से अटक रही है, हर एक वो चीज जो बहुत लंबे समय से आपको परेशान कर रही है, या फिर लंबे समय से आप किसी चीज को करने की कोशिश कर रहे हैं और वो नहीं हो पा रही है, तो यहां पर ये वो दिन है उन चीजों को लेकर के कुछ एफर्ट किया जाए, कुछ एक्शन किया जाए तो आपको अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को मिल जाएंगे। आज का दिन अपने पिताजी के साथ थोड़ा सा समय जरूर बिताइए, उनकी सेहत को लेकर के थोड़ा सा सचेत रहिएगा और इसी के साथ साथ उनके साथ बैठ करके कोई डिस्कशन करना चाहते हैं, कोई एडवाइस लेना चाहते हैं, फ्यूचर से कनेक्टेड कोई भी बातचीत करना चाहते हैं, आप आराम से कर सकते हैं। आज बड़े अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। आज अपने गुस्से को, अपने क्रोध को अपने से थोड़ा सा दूर रखें। आपका गुस्सा आपके बनते बनते कामों को आज के दिन में बिगाड़ सकता है। इस तरह के योग यहां पर बन रहे हैं। इसी के साथ साथ आज के दिन में एक विशेष चीज का ध्यान रखिएगा, गाड़ी चलाते समय पूरी तरह से सावधानी रखें ताकि आपको किसी भी तरह की कोई चोट खरोच ना लगे। रविवार का दिन है और इस दिन में कौन सा एंजल नंबर और अफर्मेशन आपके लिए बेहतरीन रहेगा, नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज का अफर्मेशन सबसे पहले तो देखिए, आज का अफर्मेशन हर एक चीज में खुशियां ढूंढने का है, छोटी-छोटी चीजों में अपने आप को खुश करने का है। इसीलिए आप अपने आप को पूरी तरह से खुश रखने की कोशिश जरूर करिए। नोट कर लीजिएगा please. Being happy is natural for me, ये आपको बोलना है। Being happy is natural for me, मतलब कि हैप्पीनेस जो है वो आपके लिए अंदर से ही है, आपको आर्टिफिशियल हैप्पीनेस की जरूरत नहीं है या किसी एक्स्ट्रा चीज की जरूरत नहीं है अपने आप को खुश रखने के लिए। आप खुद अपने आप में एक पूरी तरह से खुशनुमा व्यक्ति हैं, ये महसूस करिए। आज के दिन में आपको बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के दिन में क्या रहेगा आपका एंजल नंबर जो आपके लिए रहेगा बेहद खास। आज के दिन में एंजल नंबर के जरिए आप अपने कामों को स्टैब्लिश कर सकते हैं, कामों को बना सकते हैं और रुकी हुई चीजों को, रुकी हुई बाधाओं को अपने से दूर कर सकते हैं। नोट कर लीजिएगा प्लीज, आज का एंजल नंबर 212579 बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ज्यादा पॉजिटिव नंबर है और आज के दिन में ये नंबर आपके लिए काफी ज्यादा बैलेंस कर बनाता हुआ नजर आएगा। इस नंबर में इमोशंस भी है, इस नंबर में एनर्जी भी है, इस नंबर में पॉजिटिविटी भी है और इस नंबर में बाधाओं को दूर करने की क्षमता भी यहां पर दिखाई देती है। आज अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए कई सारी खुशियां लेकर के आ रहा है, बट यहीं पर चैलेंजेस भी आपको देखने को मिलेंगे। इस तरह के इंडिकेशंस यहां पर बन रहे हैं। आने वाले साल में किसी भी चीज को लेकर के आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आसानी से कोई भी चीज आपको नहीं मिलेगी, मिलेगी बट एफर्ट और मेहनत के बाद मिलेगी। इसीलिए जितना एफर्ट करेंगे, जितना मेहनत करेंगे, जितना अपने आप में स्ट्रगल करेंगे, उतनी सक्सेस के रास्ते पर आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे। उम्मीद करता हूं कि आप सभी को सक्सेस मिले और आप सभी की मनोकामनाएं पूरी होते हुए नजर आए। आज का दिन कौन सी राशि, नंबर और अल्फाबेट के लिए अच्छा रहेगा, ये भी आप नोट कर लीजिएगा प्लीज। राशियों में यहां पर बात कर ली जाए तो राशियों में मेष राशि के लिए बहुत अच्छा समय है, कर्क राशि के लिए काफी ज्यादा अच्छा समय है और तुला राशि और धनु राशि के लिए बेहतरीन समय दिखाई देता है। नंबर्स में नंबर दो, नंबर तीन, नंबर पांच और नंबर आठ के लिए बेहतरीन समय दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में देख लिया जाए तो अल्फाबेट्स में A, C, I, F, G, K, S और वी आप सभी को अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं यहां पर आज के दिन में कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आप सभी के लिए बहुत ज्यादा विशेष रहेंगी। वैदिक रेमेडीज एक ऐसा उपाय जो आपके दिन को अच्छा बनाता है, आपके दिन को पॉजिटिव करता है और आपको बैलेंस करने में आपकी मदद करता है। आज के दिन में सबसे पहले तो सुबह उठने के बाद खुली हवा देखिए, खुली हवा में सांस लेने की कोशिश करिए और खुले आसमान में अपने आप को रखने का प्रयास करें। सुबह सुबह का जो वेदर होता है, जो सूरज की सुबह सुबह की किरणें होती है, उन्हें अपने ऊपर लेने की कोशिश करें। बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। इसी के साथ साथ आप सभी को क्या करना है, आज के दिन में अपने से बड़ों का आशीर्वाद, जैसे मैंने कहा पिताजी के साथ समय बिताइए, बहुत अच्छा समय है, वो ज़रूर लेना है। आज नमक की मात्रा खाने में थोड़ी सी कम रखिएगा, मतलब कि थोड़ा सा फीका और थोड़ा सा लाइट फूड खाने की कोशिश करिएगा, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। किसी भी विशेष कार्य से अगर आप बाहर जाते हैं, कोई भी ज़रूरी काम करने के लिए बाहर जाते हैं, तो आज के दिन में कोशिश करें कि लाइट कलर का इस्तेमाल करें, खासकर व्हाइट और क्रीम कलर आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, इसे आप पहन सकते हैं, कोई परेशानी आपको नहीं आएगी।
आज के दिन में एक विशेष उपाय नोट कर लीजिएगा। आज कोशिश करें अगर पॉसिबल हो पाए तो किसी व्यक्ति को भोजन करा दें या किसी बच्चे की मनोकामनाएं पूरी कर ले, तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट लेकर के आएगा। और आज के दिन में आप सभी कोशिश करें अपने मन में किसी भी तरह का अपशब्द ना रखें, किसी भी तरह की नेगेटिविटी ना रखें और दूसरों के लिए प्यार बना के रखें, आपके लिए बड़े अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। रविवार का दिन है, बिना मेडिटेशन के पूरा नहीं होगा, इस वजह से रविवार के दिन में आ, कौन सा मेडिटेशन करना है नोट कर लीजिएगा। आप सभी को सबसे पहले गोल्डन विश टाइम बता देता हूं, क्योंकि ये गोल्डन विश टाइम एक ऐसा समय है जो दिन में आपकी स्ट्रेंथ बढ़ाता है, आपकी एनर्जी को बढ़ाता है और आपको स्ट्रांग करता है। आप सभी को आज के दिन में दोपहर का समय दो बजकर तीन मिनट, मतलब कि टू जीरो थ्री, दो बजकर तीन मिनट से लेकर के तीन बजकर पंद्रह मिनट का समय काफी ज्यादा अच्छा समय रहेगा। इस समय में आप थोड़ा सा शांत रहें, अपने गुस्से को कंट्रोल रखें, अपने मन को बैलेंस रखें और अगर आप चाहें तो मेडिटेशन भी कर सकते हैं, यह आपके लिए अच्छा समय रहेगा। जब भी आज आप मेडिटेशन में बैठते हैं, आप सबसे पहले तो ऐसी जगह बैठे जहां पर आपका फेस ईस्ट डायरेक्शन में रहे, बैक आपका जो है वो आपका वेस्ट डायरेक्शन में रहेगा। जहां कहीं पर भी बैठते हैं आज कोशिश करें व्हाइट कलर का कुछ लेकर के बैठे सामने, या बिल्कुल सामने व्हाइट कलर का कुछ रख दें जिसे आप कंटिन्यूसली देखते रहें। इसके बाद मेडिटेशन में तीन बार गहरी सांस लीजिएगा और धीरे-धीरे अपनी आंखें बंद करिएगा और धीरे-धीरे अपनी आंखों को बंद करने के बाद अपने आप को पूरी तरह से शांत कर दीजिएगा और महसूस करिएगा कि क्या-क्या फीलिंग्स आपको, आपको अट्रैक्ट कर रही हैं, कौन-कौन सी चीज़ें आपके पास आने की कोशिश कर रही हैं, किन चीज़ों से आपको डर लग रहा है, कौन सी चीज़ें आपको परेशान कर रही हैं। जस्ट अपने आप को फ्री छोड़ दीजिए और उसके बाद धीरे-धीरे उस चीज़ के पीछे भागना शुरू कर दीजिए जो सबसे ज़्यादा पॉजिटिव महसूस हो रही है और धीरे-धीरे अपने मेडिटेशन में आगे बढ़ने का प्रयास करिए। डेफिनेटली आप सभी को बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे और किसी भी तरह की कोई नेगेटिविटी देखने को नहीं मिलेगी। एंड इस मेडिटेशन के बाद थोड़ा सा पानी ज़रूर पी लीजिएगा और अगर रात को करते हैं तो सो जाइएगा, दिन में करते हैं तो थोड़ा टाइम अपने आप के साथ बैठिएगा, उसके बाद सब में इन्वॉल्व होइएगा। ये मेडिटेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। उम्मीद करता हूँ इसी तरह से आप इस संडे के दिन को अच्छे से एंजॉय करेंगे और अपनी सारी मनोकामनाओं को पूरी करने का हर संभव प्रयास जरूर करेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।